कर दो आज नगुं नाज नो माई चैनल जीकर दोरिया हम कर रहे थे क्लास साइमन के साइंस का चैप्टर 13 दाट इस मोशन टाइम जिसमें लास्ट टाइम डिसकस किया था मेजरमेंट आफ टाइम आज का हमारा टॉपिक है मेजिंग स्पीड स्पीड को कैसे मेजर करते हैं ले ताइम को मेजरमेंट करने के लिए हम उसके यूनिट लगाते हैं सेकंड में मिनट में और में डिस्टेंस हमारी मीटर में किलो मीटर में सैंटिमेंटर में तो हम कैसे कर सकते हैं स्पीड किसी अपजेक्ट की चलिए देखते हैं हम कैसे स्पीड कर सकते हैं कि बॉल की जो रहाँधा हो जाए एक से 2 मीटर दूर तेक है अब क्या करेंगे अपने फ्रेंड को जैनली करेंगे करेंगे बॉल ग्रॉण के उपर जो उसकी ड्रैक्शन जो है वो पर फैंडिक ड्रॉड लाइन में उसी ड्रैक्शन में आपने बॉल को रोल करना है वह टाइम भी नोट करन और कब वो rest में आएगी तो कितना time दिया ball ने कम मदद rest में आने पर यह अपने note रखना है कि जब ball rest में आएगी तो कितना time कितने time उसने roll किया कब वो rest में कितना time लगा total उसके बाद आपने क्या करना है distance जो है वो measure करनी है कहां से ball ने cross किया line को किस point पे चाके वो rest पे आई अब इसकी जगा skill भी यूज़ कर सकते हैं measuring tape भी यूज़ कर सकते हैं याद रखिए अललग group में repeat की जिए same activity सिर्फ एक वार पीड नहीं करनी जासे यहां पर दिखाया गया यह देखे ball है यहां से अपने ball को रोल की अपनी friend की side आपने देखना है कि ball ने कितनी distance कवर की कब जाके ball जो है measurement जो भी है वो आपको टेबल यहां पर दिया गया 30.3 में आपने इसमें रिकॉर्ड करके रखनी है अपनी observation वो हर एक case में आपने calculate करनी है speed किसकी ball की पता आपको speed किसकी को दिया distance upon time हर टाइम आप distance पर फाइंड कर रहे हो अब टाइम भी रिकॉर्ड कर रहे हो उस distance को जब आप टाइम के साथ डिवाइड करोगे तो आपकी क्या आएगी speed आएगी अब आपने क्या करना compare करना speed इसकी walking जा cycling की अपने friend के साथ यह आप चाहते टाइम कितनी आपकी speed होती है जब cycling कर रहे हो तब आपके कितनी speed है तो अगर आप यह जानना चाहते है distance कितनी है school की आपके घर से जा किसी और point से अगर आपने जानना है speed find करने है तो उसके लिए को distance भी चाहिए आपको time की नीड पड़ेगी तो हर case में आपने मेजर करना है time taken कितने distance कवर हुई है उसके बाद आप calculate कर सकते है speed तो यह बहुत ही interesting है यह जानना कि आप दो friend हैं तो कौन जो है वो fast है वो कैसे पता चलेगा वह आपकी speed से पता चलेगा क्योंकि जो speed होती है कुछ living organism की वह को यहां पर given देगी है इस table में वह भी किलो मेटर में पर आर जैसे कि यह अबजट के नाम बताए है वार्कन की 320 km पर यह मेटर सेकंड में convert किया है चीता की speed 112 km पर ब्लू फिश की speed 40 to 46 km पर आर रैबिट की speed 56 km पर आर स्केल जो गलहरी है उसकी speed 19 km पर आर डमस्टिक जो आम माउस पाए जाते हैं उनकी speed 11 km पर आर इंसान की speed 40 km पर आर तक होती है ग्यांड बड़े turtle की speed 0.27 km पर आर कितनी कम है उस snare की तो उससे भी कम है 0.05 km पर आर तो यह कुछ animals है यह उनकी speed बताएगी है वो भी fastest way में सबसे जादा speed है आपकी फाल्कन की जो आपके rocket launching satellite होते हैं आपके आरबिट में उनकी speed जो है 8 km पर सेकंड की speed की होते है तब जाके वो चाहते हैं आपके orbit में दूसरी साइड जो टर्टाइल है वो कितनी speed से मूग करता है 8 cm पर सेकंड से तो आप calculate कर सकते हैं कौन ज्यादा फास है rocket जड़ टर्टाइज डेकली दिख रहा है जो एक सेकंड में आपका 8 km जा रहा है तो आपका turtle का कितना है 8 cm पर सेकंड में तो naturally दिखाए दे रहा है कि आपके rocket की speed जो है जादा है अगर आप चाहते है speed जो है आपको पता object की और find करने तो आपको distance कितनी move की है वो भी चाहिए वो कितना time है ये भी चाहिए तब ही आप find कर पाएंगे speed जो है किसी भी object की और आपको क्या करना है multiply करना speed को by time से अगर यहीं से देख सकते हैं अगर आपने time find करना है तो यह speed जो मालटी प्राइम में जडिवाइड में जली जाएगी means distance upon speed आपका जो है वो किसके एकको हो जाएगा time give को यह है आपका formula time अगर आपने निकालना हो तो distance upon speed means आपकी एक equation है distance equals speed into time उसी से आप distance find कर सकते है time भी find कर सक आपके पास किसी दो की value जो है वो given होनी चाहिए आपने देखा होगा मीटर जो है फिट होता है scooter के टॉप पे जाप मोटर साइकल पे उस तरह मीटर जो है कास के डैश्बूर्ट जो बसस हैं जो किंग वैगल सोते वहां पर फिट हुआ होता है वहां पर दिखाया क्या होता आखे धिंडीन स Exodus ौरी व्र उसमें होता किया फिक स yapmış होता है सeton किलोमेटर पर आता है कि उलने कि वह чल रहा है एक गंटे में दो गंटे में अगर जिसको हम बोलते हैं स्पीडो मेंटर मिस झसे हम Henceальное करते हैं उस चीज़ को हम क्या बोलते हैं मिल चाने जो स्पीडो मेंटर यह देखिए मंदह में बहुता है आपकी होता है आपका यूज होता है कि यह हम क्या करते है इस से हमें स्पीड की ड्रैक्टरी वह मिल जाती है किलोमेटर पर ऑड में किलोमेटर से हम कितनी हुए उसका पता चलता है स्पीड के श्तैञा पिकनिक में जा रहे घा रहे हैं तो पहले सब्सक्रीगें झायौ्ड करना चाहते हैं जिस पे ओर्ट मेंटिमेंटर पर इसका बस का हर 30 मिनिक के बाद जब-tक कि उनिकी जनी पूरी ना हो तो उसने क्या किया है रिकॉड की फॉरга ह् टेवल दिया गया मैसे रिकॉर्ड कि हर 30 मिनिक के बाद से रिकॉर्ड की है तो आप बता सकते हैं कि कपी पोड्म स्पॉर्ड जाईए स्कूल से यहरा को दिस्टेंस पता चल रही है इसके पास गीवन है डिस्टेंस सप्धा टाइं करे है तो तो बहुत कर सकते स्पीड बसकी वही चीज आगी हर जितनी उसर्वेशन नहीं है उसने आदे गंटे के बाद उसमें डिस्टेंस अपॉन टाइम करते जाए फिर एक मीन स्पीड निकाली एवरेज जिसे बोलते हैं वह आपकी स्पीड हो जाएगी बसकी टेबल में देखिए बुजो आप द Алब करें को जाएगा वा तरुन को बताएं कि कि स्पीड करते हैं ये इक इक्स होती ही ये वह देते here यहां पर डिस्टेंस को और ताइम को शो करते है साहर आदे गन्टे kबाद आपने यह कि आप आपनों पर हुए है अ कि इस एस तर्छा resonance के बार आप सब्सक्राइब टाइम इन्टरवल है तो जो जी थाइम है टाइब कर ग्राफ का है यह शो किया गया है इसे हम कहते हैं आरदीॉम्हें अपने की ये रीड किया होगा इसको हम पयाइब घ्राफ एको टाइब के डिस्टेंस टाइम ग्राफ यह होता है चरिंग हम देखते हैं कि कैसे बनाते हैं हम ऐसे ग्राफ को यहां पर देखिए इस धिगई है यह जो सच कर फिगर यह आपकी पाई चाय शो करें है ठीक है composition बता रही है ये का लाइन ग्राफ ये दिस्टेंस टाइम ग्राफ जो है ये ये आपका ला इंग घ्राफ है ये देख सकते हैं ये में बताई है बटाए है और ये ये आपका कैस लाइन ग्राफ है जो कर रहा है चांच करते हैं उस के हैं और यह दो नहीं प्राइं से हम यह हम अब750 करते हैं वह यह जाहां पर यह दोका इसे हम ऑप verdict's ञास सब्सक्रायों और यहां जाइन ने का evitarude तौ सब्सक्राइब करना है वह हम इस के करेंगे positive value x axis पे means x पे उसी तरह positive value जो y x की हो हम show करेंगे ओ य पे इस chapter में हम consider करेंगे सिर्फ positive value जो भी quantities है वो सिर्फ positive ही लेंगे graph में otherwise आपको पता graph में negative value भी consider कर सकते हैं लेकिन यहां पर हम आलदी positive value ले यह आपका सिस्टम यहां पर बनाया गया है यह देखिए नेगिटिव भी होती है वैली एक्स की और वाई की लेकिन हम सिर्फ यहां पर कंसीडर कर रहे हैं जस्ट पॉस्टिव वैली इसलिए हम यूज करेंगे सिर्फ शेड़ पार इस ग्राफ का जासे दिखाया गया था किलो मेंटर टाइब 2 banda km लानी यह कंशा यह ध्र में दिसाब करना है क्वांटक्र यूज वैक्स पे रहे करना चाहते हैं तीक Day करना पड़ेगा जैसरे यहां पर देखिए अब देख सकते हैं डाइग्राम में यहां पर डिस्टेंस नोने कहां पर लिए है आपकी वाई-axis पर और अपने क्या लिए है ताइम दिया है तो यह देखिए एक मिनिट में 1 km, 2 minit में 2 km, उसी तरह 4 दा 3 minit में 3 km, चूज कीजिए skill जो represent करेगा distance और represent कीजिए time को graph पे, और जो motion है cars केगी वो हम इस तरह से लेंगे 1 minit का 1 cm, 1 km का 1 cm, time का भी 1 cm ले लिया, distance में 1 km कभी 1 cm यहां पर लिया हुआ mark करने है value, time की और distance की इस axis पे, आपके ने टेबल में data लिया गया है उसकी according जो motion है car की, mark कीजिए time 1 minit, 2 minit x axis पे, जैसे की यहां पर लिया गया है similarly distance में 1 km, 2 km, 3 km, 4 km इस तरह आपने लेना है long y axis अब आपने mark करने है point, graph paper पे represent करना है setup जो है value का, ठीक है इसका value, distance और time की जैसे की यहां पर दिखाएगी है, यह आपकी values है, यह table जो है 13.6 जो आपको शो कर रहा था data इसमें था कि 0 minit जब distance थी, तो displacement भी आपकी 0 थी, distance कितनी गवर हुई थी, 0 अब आपने उसके corresponding यहां पर value देखनी है, मैंने बताया आपको यह आएगी value first, अब आपने वहां पर देखा जब आपका time 1 minute था, तो आपका distance भी कितनी गवर हुई थी, 1 तो आपने देखनी कहा पर आ रहा है इस point पर आ रहा हुई, उसी तरह आपका देखे, two minute पे two kilometer, यहां पर आ रहा है, three minute में three kilometer, यहां पर आ रहा है, इसी तरह आपने करके value को आपने यहां पर plot कर देना है, अब एक ड्रा करने है, line जो parallel है y axis के, यह आपको यह चीज़ दिख पर प्लॉट कर लेंगे यह फिग आपको शो कर रहे सेट आप पॉइंट जो हैं ग्राफ पे वह भी अकॉर्डिंग टू दियर पोजिशन जॉइन कीजिए सभी पॉइंट को जैसे कि अपने ग्राफ में जॉइन किया हुआ यह स्टेट लाइन बन रही है यही आपका डिस्टेंस टाइम किसके लिए वादम मोशन अफ़ का अगर डिस्टेंस का इम ग्राफ जो वह स्टेट लाइन मतलब है कि पर स्टेट याँए तो अगर रहा के स्पीड के साथ मूओ कर दो इसकी शैन्ज नहीं हुई अगर स्पीड जो है चेंज होगी तो ग्राफ वोगा कोई और शेप में होगा याद-एगर FFC रखकर निवहां पर स्टेट लायन है इसका मतलब आपकी स्पीड भिल्कुल भी बीजे नहीं हुई अगर आपके पर देखिए यहां पर भी स्टेट लाइन मिल रही है इसका मतलर यहां पर स्पीड क्या है कॉण स्टेंट है यह नहीं होती वह सिंपल नहीं होती वह हमें बहुत ध्यान में रखना पड़ता है हमें चूज करने पड़ते हैं अलगर टाइप के स्केल कि हम कितने सेंटीमेटर पर कितना ले रहे हैं एक से प्रोसेस को हम कैस्ट करते हैं वह बहुत एक एक्सेमपल लीजिए मोशन देखिए बस की दार जो पहली और उसके फ्रैंट चार थे जब पिकनिक पे हम उसकी मोशन करेंगे तो डिस्टेंस कवर हुई है जो टाइम टेकन था बसका वह हमको है बसके दोबार वह 80 km अगर हम डिसाइड करना चाहें कि अगर हम बोलने 1 किलो मेटर को सर्वाण सenti में तो यहां पर 80 km मतलब 80 संटिमेटर लेकिन 80 को प्लॉट करने पड़ेंगे यह तो पॉसिल नहीं है तो इसलिए ऐसे केस में हम क्या करेंगे 10 किलो मेटर को 1 कि अब तो यह स्केल आपके लिए अच्छा रहेगा बैटर रहेगा तो जो ग्राफ करता से स्माल पार्ट किसका क्राफ प्रका वहली तो बहुत बड़ी-बड़ी होती हैं लेकिन हम वहां पर छोटी बनाकिशो करते हैं कुछ पॉइंट जो होते हैं को ध्यान में रखना पड़ता है जब भी हम क्या करते हैं स्केल के वारे में चूज करते हैं जब हम ग्राफ गुनाने वाले होते हैं तो की पॉइंट को हमें माइन में रखना पड़ता है सबसे पहरे आपने यह देखना पड़ता है डिपेंस कितनी हाइस और लोड वैली जो हैं जो बीच वाली वैल्यू है है क्वांटी हैं वह कैसे हैं ताकि जो स्केर हम चूज कर रहे हैं कि वह उनके लिए हैं और नहीं होगा किस तरह से हम मैक्सिम पार्ट जो है पेपर पे यूस कर सकते हैं जो भी हमारी कंडिशन है आपको गिवन दिया जाए ग्राफ पेपर है आपका साइस कितना 25 इंट 25 ल क्या करेंगे five kilometer को one centimeter six minute को one centimeter तो वह आपने according to your data decide करना पड़ता कि आप graph कैसे ड्रा करते हो तो क्या आप ड्रा कर सकते हो तो अगर आप ड्रा कर सकते हो तो आपने same कैसे बनाना जैसा कि figure 30.13 में बनाया गया है distance time graph जो है वो प्रोवाइड करता है आपको information किसकी motion के बारे में moment कितनी हुई है किसी भी object की जैसा कि आपको टेबल 13.5 था वो information दे रहा है आपको जिए कितनी distance move की है bus ने कुछ टैपने इंटरवराफ टाइम पर दूसरी साइट distance time graph जो हम पॉइंट को टी आपको क्या बता रहा था time बता रहा था ती आपकी क्या बता देगी कि आपकी distance कितनी कवर हुई है इतने टाइम फिर हम ड्रा करेंगे लाइन पॉइंट टी से जो पैल होगी आपके access के जहां पर यह intersect हो रहे है एक सक्षे सो बाइक्स उस पॉइंट को हम डाल देंगे पॉइंट बी वो जो कि distance time graph के according देखिए जब डिस्टेंस टाइम ग्राफ बनाते हैं यहां पर कोई वैली होती है यहां पर कोई वैली होती है इन तीन वैलू पे तो आपको पता है यहां पर इस तरह से आखिर लेकिन अगर कहीं बीच में वैली आपको तो यह था आपका chapter motion and time साथ में जो आज का हमारा topic था measurement of speed वो भी complete होता है हो कि आपको अच्छे समझ आ गया होगा अगर आपको मेरी वीडियो अच्छे लगी हो तो प्लीज इसे like कीजिए share कीजिए चैनल को subscribe कीजिए ताकि आपको मेरी latest वीडियो है वो time time मिलते रहे है आपको